हेलो gate एस्पिरेंट्स, आज हम homogeneous पे बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, let A be a three cross three matrix with rank two, then A x equal to zero has only the trivial solution, one independent solution, two independent solution and three independent solution. ये हमारा क्वेश्चन gate 2005 में आया हुआ था आई डिपार्टमेंट में। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। तो जो सबसे पहली बात है, हमारा जो क्वेश्चन कह रहा है कि एक ए मैट्रिक्स है जो कि थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है। तो यहाँ पे हमने देखिए एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स जल्दी से बना ली, ठीक है। फिर बोल रहा है with rank two, rank two बोल रहा है। तो रैंक टू का क्या मतलब है कि एक रो आपकी पूरी की पूरी ज़ीरो होगी एंड दो रोज़ आपकी नॉन ज़ीरो होंगे। तो यहाँ पे हमने सपोज़ दो रो नॉन ज़ीरो ले ली, एक रो आपकी ज़ीरो ले ली, ये वाली आपकी क्या हो गई, linearly independent solution, independent, rows हो गई, और ये वाली आपकी क्या हो गई, लीनियरली डिपेंडेंट रो हो गई। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ज़ीरो रो बोलते हैं, और इसे हम लोग बोलते हैं नॉन ज़ीरो रो, है ना। तो देखिए आपका homogeneous, एक homogeneous system के लिए बोला है कि एक ए मैट्रिक्स है जो कि थ्री क्रॉस थ्री की है और रैंक जिसका टू है। तो हमने एक मैट्रिक्स ले ली थ्री क्रॉस थ्री की जिसकी रैंक क्या है, दो है, ठीक है। तो अब ऑप्शंस देखते हैं कि देखिए पहला ऑप्शन है कि only the trivial solution for x equal to zero, ठीक है। तो भाई देखिए trivial solution के लिए कंडीशन क्या होती है, trivial solution के लिए हमने क्या पढ़ा था कि रैंक ऑफ मैट्रिक्स, यहाँ पे ए मैट्रिक्स है तो हमने यहाँ पे ए लिया है, तो रैंक ऑफ ए मैट्रिक्स किसकी इक्वल होनी चाहिए, नंबर ऑफ वेरिएबल्स की इक्वल होनी चाहिए। तो नंबर ऑफ वेरिएबल्स यहाँ पे देखिए रैंक आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है कि रैंक कितनी है, टू है, and number of variables, variables कितने हैं, थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है। एंड यहाँ से देखिए आप वन टू एंड थ्री, ये one two and three, three variables हैं एक्स वाई जेड। तो वेरिएबल तो तीन है, तो ये इक्वल टू तो नहीं है, तो इसका मतलब ये trivial solution आपको नहीं देगा। तो पहला, पहला ऑप्शन तो वैसे भी गलत हो गया। अब देखिए बी सी और डी में एक चीज़ कॉमन है क्या, ये independent solution बोल रहा है, one independent solution, two independent solution and three independent solution. इसका मतलब ये आपसे पूछ रहा है कि हमारे homogeneous system के लिए ये कितने सोल्यूशन आपको देगी ये थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स जिसका रैंक टू है। तो देखिए भाई इंडिपेंडेंट के लिए हमने आपको क्या बताया था, यहाँ पे बात हो रही है P equal to N minus R की, जहाँ पे P आपका क्या है, number of linearly independent solution. यहाँ पे independent solution की बात हो रही है गाइस, ठीक है, क्योंकि पहला ऑप्शन तुम्हारा वैसे भी गलत हो गया trivial solution के लिए, कंडीशन हमारी सेटिस्फाई नहीं की। तो एन यहाँ पे एन क्या होता है आपका, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स होता है आपका, ठीक है, एंड आर क्या होती है, रैंक ऑफ मैट्रिक्स होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए guys, P equal to N minus R है, पी आपका linearly independent solution है, ठीक है, एन आपकी क्या है यहाँ पे ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है, देखिए गाइस आपको क्वेश्चन में ही बोला है कि थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, इसका मतलब ऑर्डर क्या है, थ्री है, एंड रैंक आपको बोला है दो है, तो एन माइनस टू यानी थ्री माइनस टू, तो पी इक्वल टू वन आपका आया। वन क्या है आपका, ये linearly independent आपका क्या है, solution हो गया गाइस, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका सही हो गया कि वन independent solution ये आपको मैट्रिक्स देगी homogeneous system के लिए। यहाँ पे देखिए गाइस, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था एंड इस क्वेश्चन के लिए आपको इतना कुछ नहीं करना था, ये आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते थे अगर आपको ये फॉर्मूला पता होता। यहाँ पे देखिए हमने पहले तो आपको अपने क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे क्वेश्चन में बोल दिया है कि ए जो कि थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है जिसकी रैंक टू है। अब रैंक अगर टू है, थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, तो देखिए trivial solution की कंडीशन क्या होती है भाई। trivial solution की कंडीशन ये होती है कि रैंक इक्वल होना चाहिए नंबर ऑफ वेरिएबल्स के। देखिए ये थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, यानी एक्स वाई जेड यहाँ पे तीन वेरिएबल है। एंड वैसे भी हमें पता है कि homogeneous system क्या होता है, डिग्री सेम होती है या ऑर्डर सेम होता है आपकी मैट्रिक्स का। थ्री क्रॉस थ्री है तो यानी तीन ऑर्डर है, फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स यानी फोर ऑर्डर है, फाइव क्रॉस फाइव की मैट्रिक्स यानी फाइव ऑर्डर है आपकी मैट्रिक्स का। तो देखिए यहाँ पे रैंक टू है और ऑर्डर थ्री है, तो इसका मतलब ये सेटिस्फाई नहीं हो रही है कंडीशन, इसका मतलब ये trivial solution तो आपको देगा नहीं। फिर आप बाकी जितने ऑप्शन बचे उनको चेक कीजिए, हमें उनमें सिमिलरिटी क्या मिली कि वो independent solution की बात कर रहा है। तो independent solution के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला था P equal to N minus R, जहाँ पे P आपका क्या है, number of linearly independent solution है, एन आपका क्या है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है, and order of matrix N आपका क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री क्रॉस थ्री, ऑर्डर हमें मिल गया तीन दिया हुआ है, और रैंक आपकी क्वेश्चन में ऑलरेडी दी हुई है यानी दो, रैंक भी आपको नहीं निकालनी थी। तो यानी P equal to N minus R मतलब थ्री माइनस टू यानी P equal to one independent solution आपका दे रहा है इस homogeneous system के लिए। तो यानी बी ऑप्शन आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। देखिए ये आपका पाँच सेकेंड के अंदर क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगर आप अपने कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर रखेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत आसानी होने वाली है। linear algebra बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है एंड बहुत ही इजी सब्जेक्ट है, मुझे बहुत पसंद है। तो मैं आपको एकदम इजी वे में ये सब्जेक्ट पढ़ाने वाली हूँ। तो अगर आपने बाकी सारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो बाकी सारी वीडियोस को चेक कीजिए एंड शुरू से आप वन बाय वन करके एक एक टॉपिक को कवर करेंगे तो आप अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। सो, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ पे हम ट्रिवियल और non trivial solution के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सो आई होप ये सारी ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है कि कैसे सॉल्व करना है। सो, मिलता है हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।